दोस्तों आप सबका स्वागत है Mr.Math के YouTube चैनल पे और एक शांदार क्वेशन आपके सामने है आप वीडियो को पॉस करके इसको ट्राइ कर सकते हैं काफी कोशिश कीजिए इसको ट्राइ करने की ताकि आपको बहतर आइडिया समझ में है और आईए हम लोग बात करते हैं इसके solution की देखें वैसे तो question बहुत straightforward है बहुत असान question है अब सीदा सीदा क्या कर सकते हैं इस question में आप ना दोनों तरफ कर दे square ठीक है by squaring both sides अगर आप लिखते है by squaring both sides अगर आप square करते हैं both sides by squaring both sides तो अगर आप square करते हैं both sides तो अगर आप square करेंगे दोनों side तो देखें कि यहाँ पर भी square हो जाएगा अब आपको पता है कोई भी number हो मालनो root में कोई number y लिखा हुआ है तो जब आप उसका square करते हैं तो basically होता क्या है देखो root का मतलब होता है power में बन भाए है और उसके अपने power के दिने रखी है square अब power के ओपर power अबशा क्या होती है multiply है तो इसे लिए हम लोग कहते है कि square से root जो हो cancel out हो जाए तो हम लोग यही करने वाले यहाँ पर भी squad आदेते है तो अगर मैं इस चीज का square करता हूँ तो इस case में root जो हो हट जाएगा उपरा जाएगा x नीचा जाएगा x plus ठीक है क्योंकि असल में यह क्या दिया हुआ है a minus b तो अगर आप root a minus root b का whole square करते है तो हो जाएगा root a का whole square plus में root b का whole square minus 2a भी होता है minus 2 into a into अब root e square यहाँ पर हट जाएगा तो a बचेगा यहाँ पर खली बचेगा यहाँ पर बचेगा 2 और root पूरा आके a भी अंदर आजाएगा तो इस तरह से आपका यह formula बन जाएगा इसी pattern में आपको यह question जो है वो change करने वाला हो तो I hope कि यह basic idea आपको पता हुआगा यह identity है यह यह वरा में आपने नहीं सीखी है तो आप सीख सकते है अब अगर इसका उला square करोगे तो a square plus b square तो x plus 3 का square है वो जाएगा x plus 3 और नीचे आजएगा x a square plus b square अब a minus b का उला square है तो a square plus b square minus 2 तो minus 2 into a तो दोनों को एखटा कर लो root में जैसे को इने root a भी लिख दिया था इन्हें में एखटा करके लिख दियता हूँ x upon me x plus 3 multiplied by x plus 3 upon me x और यह equivalent हो जाएगा इसके square के तो minus के 3 का square कितना हो जाएगा यहां लिख देते साइड में 9 और 2 का square जाएगा food minus इसलिए अटा दिया कि square का मतलब होता है उसी number को उसी number से multiply करना तो minus से minus cancel out हो जाएगा अब तो question बहुत ही असान होगा देखें यह कट जाएगा यह कट जाएगा बचेगा कितना one और root one का मतलब तो one ही होता है तो basically पुरा root वाला system हट गया ठीक है आप देखो यह वाला system है इसको आपको cross multiply करना होगा तो आप इसको अदर ले जाओ x को x से multiply करो क्या जागा x square और इसको अदर लेका multiply करो x plus 3 को मतलब क्या आप करना क्या चाहरो हो उसका whole square करना चाहरो हो तो अगर आप उसका whole square करना चाहरो तो identity क्या हो जाएगी a square plus b square plus two a square x का square plus b square second वाली term का square plus 2 a और b तो 6x हा जाएगा तो इस तरह करके मैं वहाँ पर identity खोलने वाला तो मैं इसको ऐसे रिख सकता हूँ यह होजाएगा a² प्लस b² प्लस 2a और नीचे x से इन दो रोगों को multiply करूँगा जब यह वाला x से multiply होगा तो x होजाएगा और जब 3 से multiply होगा 3 से तो 3x होजाएगा क्यों क्योंकि distributed property यह से अलाव वरती है आपको solve करने के अब इदर यह तो पुरा 1 होगया था तो सिरफ 2 ही बज़िगा था माइनस का 2 जब यह उधर जाएगा तो प्लस का 2 होजाएगा तो 9 बाय 4 के बास जब यह जाएगा तो प्लस का 2 होजाएगा चला आगे solve करते हैं तो अब देखें x2 प्लस x2 कितना होजागा होजागा 2 x2 आपका और प्लस में 6 x दिया होगा प्लस में 9 दिया होगा आगे पीछे करने उससे क्या ही फिर्फ पड़ता है न और यह जो x2 प्लस 3 x है इसको भी आज़े देख लिख दिया फार नाओ अब आप यहां solve करलो 4 2 होजाएगा 8 8 प्लस 9 होजाएगा 17 बाय 4 राइट तो अब आप क्या कह सकते हैं भी cross multiply करते हैं 4 को अधर ले जाओ और इसको अधर ले जाओ तो 4 2 जाए 8 x square होजाएगा 4 6 होजाएगा 24 x 4 9 जाएगा 36 यह जब 17 x square से multiply होजाएगा 17 x square और 17 3 से multiply होजाएगा 17 3 जा 51 x अब आप क्या इसको अधर उदर लेके जाओगा राइट यह आप कह सकते हैं कि boss 24 भी उदर जा सकता है 51 बढ़ा है 8 भी उदर जा सकता है 17 बढ़ा है तो 36 भी उदर ले जाना तो अगर आप सब कुछ उदर लेके जाओगा तो कैसा दिखाई देगा देखो तो यहां में क्लाइन ट्रॉब कर लेते हैं सिपरेशन के लिए तो बेसिकली इदर तो माल लीजे 0 बज़ गया एक साइट तो 0 बज़ गया दूसरी सार क्या होगा यह 17 x square जो है 8 x square जो की positive है जब उदर जाएगा तो minus का हो जाएगा तो 17 में से 8 जाकर के कितना बचेगा 9 बचेगा 9 x square यह 51 51 में से 24 जाएगा तो उदर कितना आ जाएगा देखें 50 में से अगर आप 24 घटाएं तो 26 आता है तो एक और आट के लिए 27 आचाएगा राइट और यह 36 से आप उतले आप लिए माइनस में तो सार एक साइड होगा यह दूसरी साइड कुछ नहीं बचा इसलिए 0 लिख लिए अब देखिए इस एक्वेशन में आप 9 कॉमन लें सकते हैं अगर आप 9 कॉमन लेंगे ऐसा हो जाएगा एक स्क्वेर नाइन थ्री जाट 27 होता है नाइन फोर जार 86 होता है डिवाइट करते हैं सब को राइट तो 9 को आप उधर लें आ सकते हैं 0 के नीचे 0 बाइ 9 होता है 0 तो यह तो ultimately 0 होता है तो आप अगर राइन को उधर लेंगे तो बेसिकली यह 0 हट करके एसी एक्वेशन आजेगी एक स्क्वेर प्लस 3 एक्स माइनस 4 इस इकल स्क्वेर जबी भी कभी quadratic एक्वेशन सॉल करनी होती है क्या सिखा है यह पहले ले टम आज़ेज लिखती है लास्ट वेले टम को आज़ेज लिखती है अब आप क्या सूचेएं आपको ऐसे दो नमबर डूनने जिनको प्लस करूँ तो 3 है प्लस माइनस करूँ तो और multiply करने पर 4 है ऐसे नमबर होते है 4 और 1 4 में से 1 कड़ाने पर 3 आता और 4 बन जा 4 होता है तो आप एक लिख देंगे नमबर 4 एक लिख देंगे आप x जो की हुआ लेक्स है जो भी नमबर यहां लगा होता है वो हम बड़े वाले पर follow करते हैं और हमें इने माइनस करवाना है तो डिफ्रेंट शाइन होने चाहिए इसलिए माइनस लगा देंगे अब आप इसमें से x कॉमन लेंगे तो आजाएगा x प्लस 4 इधर आपका क्या कॉमन है कुछ नहीं तो आप माइनस तो आजाएगा x प् प्लस 4 है यहां भी x प्लस 4 है तो आप x प्लस 4 कॉमन लें लिजाएगा ऐसा करने पर आपका क्या बज़ाएगा इधर बज़ाएगा x इधर बज़ाएगा माइनस 1 आप बज़ाएगा आप अलग नग नग कर लिजे क्यों कि आपको बता कि बॉस यह अगड़ 0 के बराबर ह होगा या फिर यह पूरा 0 के बराबर होगा तभी तो eventually multiply के 0 होएंगे तो हम वो case figure out technique question कर रहे हैं जिसमें 0 के बराबर हो सकते हैं अगर यह 0 के बराबर हैं तो यह तभी मुम्किन है जब x की value minus 4 और x की value 1 तो यह दो answer इसके आ सकते हैं और क्योंकि यह quadratic question तो obviously दो solution आते हैं तो यह दो इसके solution है अपने आप में बहुत ही बढ़िया question था algebra का I hope कि आपको अच्छे सी समझ में आया होगा अगर आपको कोई doubt है और आप इस वारे में कुछ पूछना चाहते हैं तो मुझे comment section में जरूर बताएं और अगर आप किसी batch में पढ़ते हैं आप उस batch का हिस्सा हैं तो मुझे class में पूछ सकते हैं इस बारे में discuss कर सकते हैं Thank you so much for watching this video everyone have a very good day goodbye thank you so much